Good afternoon students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में गवर्नर जनरल लार्ड एमहर्स्ट के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने जो मतलब महत्वपूर्ण जो जनरल वगैरह हुए हैं उनके बारे में, जैसे कि क्लाइव था, Warren Hastings, Cornwallis, sir John Shore, Wellesley और आपके ये जो हैं मिंटो प्रथम और मिंटो प्रथम, लॉर्ड हेस्टिंग्स, इन सब के बारे में अच्छे से पढ़ लिया है। तो मतलब आ, मैं सारे जितने भी जो भी गवर्नर जनरल हुए हैं, जनरल हुए हैं, वाइस राय हुए हैं, इन सब के बारे में आपको इम्पोर्टेंट जो बातें हैं वो बताऊंगी, क्योंकि एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आ जाता है। ठीक है, तो हमारे जो भी वीडियो हैं उनको आप देखोगे तो आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगा। ठीक है, तो देखिएगा लॉर्ड एमहर्स्ट। तो ये जो लॉर्ड एमहर्स्ट है ये भारत में 1823 से 1828 ईस्वी तक रहे थे। ठीक है, और इनके काल में जैसे कि जो दो महत्वपूर्ण घटनाएं हुई हैं, एक तो जैसे कि प्रथम आंग्ल-बर्मी युद्ध और दूसरा आपका हुआ है 1824 ईस्वी का बैरकपुर विद्रोह है। ठीक है, यही दो चीज़ें महत्वपूर्ण हैं, इन्हें ही हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखिएगा लार्ड एमहर्स्ट हैं, ये 1823 से 1821 सॉरी 1828 ईस्वी तक गवर्नर जनरल के पद पर रहे। इनके समय में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध जो 1824 से 26 ईस्वी तक लड़ा गया था। और इसी समय क्या होता है कि 1824 ईस्वी का बैरकपुर का सैन्य विद्रोह भी लॉर्ड एमहर्स्ट के समय में ही हुआ था। ठीक है, तो देखिएगा प्रथम आंग्ल-बर्मी युद्ध। तो जो लॉर्ड एमहर्स्ट हैं इसके काल में बर्मा के साथ अंग्रेजों का झगड़ा साहेबपुरी के छोटे और निर्जन द्वीप को लेकर हुआ था। साहेबपुरी अराकान और ब्रिटिश सीमा को विभाजित करने वाली नाफ नदी के किनारे पर स्थित था। चटगांव के पास कुछ अंग्रेज हाथियों का शिकार कर रहे थे, लेकिन बर्मियों ने उन्हें क्या करा, पकड़ लिया। इसी समय उधर से अंग्रेजों की एक नाव गुजरी। बर्मियों ने अंग्रेजों से चुंगी मांगी। ठीक है, अंग्रेजों ने क्या किया, इसका विरोध किया और साहेबपुरी में अपनी सैनिक चौकी स्थापित कर ली। और जनवरी 1923 ईस्वी में अंग्रेजों ने मांग की कि साहेबपुरी का जो टापू है वो खाली कर दिया जाए। ठीक है, सॉरी आपका यहाँ पे ये होगा उन्नीस सौ तेईस ना हो के होगा आपका 1823, ये मतलब यहाँ गलत लिखा गया हमसे, सॉरी उसके लिए। तो ये 1823 ईस्वी में अंग्रेजों ने मांग की कि साहेबपुरी का टापू खाली कर दिया जाए।
यद्यपि बर्मियों बर्मियों ने इस जगह को खाली कर दिया, किंतु वे ये धमकी भी देते गए कि यदि अंग्रेजों ने शाहीपुरी पर अधिकार किया तो वे ढाका और जो मुर्शिदाबाद हैं, जो मतलब अंग्रेजों की छावनियां थी, उन पर आक्रमण कर देंगे। इस प्रकार शाहपुरी को लेकर दोनों पक्षों में, इसमें अंग्रेजों और बर्मियों में विवाद बढ़ता गया। जब अंग्रेजों ने चटगांव की सीमा रक्षा के लिए कुछ सेना भेजी, तब बर्मा ने मांग की कि शाहपुरी का तटस्थ क्षेत्र, जो शाहपुरी है उसको तटस्थ क्षेत्र घोषित कर दिया जाए, किंतु अंग्रेजों ने इस मांग को स्वीकार नहीं किया और सितंबर 1823 ईस्वी में लगभग 1000 सैनिक इस ओर भेज दिए गए, जिसके परिणाम स्वरूप फरवरी 1824 ईस्वी में इस पर बर्मियों ने इस द्वीप पर आक्रमण करके उस पर अधिकार कर लिया। इस पर 24 फरवरी 1824 को एम हर्स्ट ने बर्मा के बर्मा के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। ठीक है, अब देखिएगा प्रथम आंग्ल-बर्मी युद्ध, तो यह है 5 मार्च 1824 से 24 फरवरी 1826 तक लड़ा गया था और इसमें बर्मी जो लोग थे, जो बर्मी सेना थी, उसकी हार हुई थी। दोनों पक्षों के बीच भीषण युद्ध हुआ। बर्मी सेना पहली बार ऐसी सेना से युद्ध कर रही थी जो पश्चिमी ढंग से प्रशिक्षित थी, ठीक है, तथा नवीनतम शस्त्रों से सुसज्जित थी। अतः बर्मी सेना को आ, की निर्णायक पराजय होती है और 24 फरवरी 1826 26 को दोनों के बीच, अंग्रेजों और बर्मियों के बीच याडबू की संधि हो गई थी। तो याडबू की संधि के बारे में भी कई बार पूछ लेते हैं। तो याडबू की संधि कब हुई? 24 फरवरी 1826 ईस्वी को हुई। इस संधि के अंतर्गत बर्मा के राजा ने असम, कच्छार, मणिपुर पर ब्रिटिश संरक्षण स्वीकार कर लिया तथा जो अराकान और तनासरीम के समुद्र तटीय प्रांत कंपनी को दे दिए, अर्थात ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिए, उसका अधिकार हो गया। अंग्रेज व्यापारियों को रंगून में बसने और व्यापार करने का अधिकार भी मिल गया। बर्मा के राजा ने एक करोड़ रुपया क्षतिपूर्ति के रूप में देने का वादा किया और अपने राज्य में अंग्रेज रेजिडेंट रखना स्वीकार कर लिया। ठीक है, ये थी याडबू की संधि की शर्तें। इस संधि से, याडबू की संधि से कंपनी का राजनीतिक प्रभाव है वह बहुत ज्यादा विस्तृत हुआ तथा मुख्य बर्मा में अंग्रेजों के पैर जम गए, जिससे भविष्य में बर्मा पर अधिकार करने का मार्ग प्रशस्त हो गया। ठीक है।
अब देखिएगा बैरकपुर का विद्रोह है। तो आ, क्या होता है कि 1824 ईस्वी में बैरकपुर का विद्रोह हुआ था। तो ये विद्रोह नवंबर 1824 में हुआ और ये ब्रिटिश अधिकारियों के विरुद्ध देसी भारतीय सिपाहियों का उदय था, ठीक है। और जो बैरकपुर का विद्रोह है ये तब हुआ जब British East India Company Bengal के गवर्नर जनरल एमहर्स्ट के नेतृत्व में प्रथम आंग्ल-बर्मी युद्ध लड़ रही थी। तो होता है क्या है कि मतलब कि 1824 का जो बैरकपुर वाला सैनिक विद्रोह है ये क्यों हुआ, और ये एक तरह से देखें तो ईस्ट इंडिया कंपनी के विनाश का कारण भी बना था। और इसी तरह से देखिएगा वेलूर का विद्रोह भी हुआ था जो 10 जुलाई 1806 को हुआ था। तो जो वेलूर का विद्रोह है वो और बैरकपुर का विद्रोह है, ये दोनों ही मतलब सैनिक विद्रोह थे और ये ईस्ट इंडिया कंपनी के विनाश के कारण थे। इसके बाद क्या होता है कि भारत में ब्रिटिश क्राउन का मतलब हस्तक्षेप हो गया था। और मतलब जो बैरकपुर का विद्रोह हुआ था उसका कारण क्या था, उस समय की जो तात्कालीन जो मूल कारण थे वो क्या थे कि जैसे कि हिंदू सिपाहियों को धार्मिक वस्त्र और तिलक करने पर प्रतिबंध किया गया, मुस्लिम सिपाहियों को दाढ़ी मतलब रखने पर प्रतिबंधित न रखने, बल्कि यदि मुस्लिम सिपाही हैं वो दाढ़ी रख रहे हैं तो उसको ट्रिम करना पड़ेगा। अर्थात हम कह सकते हैं कि भाई जो भी हमारे भारतीय सिपाही थे उन सबको उनसे उनके धर्म को मानने से रिलेटेड उन पर प्रतिबंध लगाए गए, उनके खाने से।